गुड मॉर्निंग बच्चों, आज के शॉर्ट वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Archaebacteria के बारे में और Archaebacteria किस तरह से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, नीट में किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं Archaebacteria से। Archaebacteria एग्जामिनर्स का बहुत फेवरेट टॉपिक होता है और यहाँ से वो क्वेश्चन जरूर फ्रेम करते हैं, तो देखेंगे किस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं Archaebacteria के बारे में। तो ये ऐसे बैक्टीरिया होते हैं बेटा जो सबसे प्रिमिटिव होते हैं, पहली बात तो these bacteria are special since they live in some of the most harsh habitat. ये ऐसे बैक्टीरिया होते हैं बेटा जो क्या होते हैं, ऐसे हार्श हैबिटेट, यस और नो बेटा, तो मोस्ट हार्श हैबिटेट में रहते हैं। Some of the, in some of the most habitat, harsh habitat कौन कौन से होते हैं, such as extreme salty areas, मतलब ऐसे सॉल्टी एरिया, एक्सट्रीमली सॉल्टी, यानी जहां आप चल जाओ तो वहां आप सर्वाइव नहीं कर पाओ, लेकिन ये वहां पर भी सर्वाइव कर जाते हैं। इस तरह के बैक्टीरिया को बोला जाता है हेलोफाइल्स। क्या बोला जाता है बेटा उसको? हेलोफाइल्स बोला जाता है। कई बैक्टीरिया, कई Archaebacteria ऐसे होते हैं जो गर्म पानी के झरने, that mean बेटा हॉट स्प्रिंग वाटर के अंदर भी रह सकते हैं, और इस तरह के जो होते हैं बैक्टीरिया उनको बोला जाता है थर्मो एसिडोफिल्स। तो यहाँ पर Archaebacteria की दो क्वालिटीज आपके सामने आ चुकी है, एक तो हेलोफाइल सामने आ चुका है, एक थर्मो एसिडोफिल सामने आ चुका है। कुछ रहते हैं मार्शी एरियाज, मार्शी मतलब दलदल वाला इलाका जो होता है बेटा, वहां पर रहते हैं, और इसको क्या बोलते हैं बेटा, मैथेनोजन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मैथेनोजेंस बोलते हैं, क्योंकि वहां पर ये मैथेन प्रोड्यूस करेंगे। आगे सुनेंगे बेटा, Archaebacteria differ from the bacteria in having different cell wall structure and this feature is responsible for their survival in extreme condition. Yes और नो बेटा? Archaebacteria क्या होते हैं, अदर जो बैक्टीरिया, जैसे you bacteria की बात करें तो Archaebacteria और you bacteria की सेल वॉल के कंपोजिशन में डिफरेंट या डिफरेंट क्या होता है बेटा, मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं या डिफरेंट होते हैं वो एक दूसरे से। अगर बात करेंगे आप कि Archaebacteria की आप सेल वॉल देख रहे हो और आप you bacteria की सेल वॉल देख रहे हो, अदर बैक्टीरिया में कौन आ गया, you bacteria आ गया हमारे पास में। तो क्या होता है हमारे पास में इनकी सेल वॉल में डिफरेंट या स्ट्रक्चर में डिफरेंट होने की वजह, डिफरेंशिएट होने की वजह से या स्ट्रक्चर में वेरिएशन होने की वजह से क्या होता है, Archaebacteria इतने ज्यादा हार्श हैबिटेट में भी सर्वाइव कर पाते हैं बेटा। यस और नो? तो आपसे कोई पूछे कि चलिए बताइए कि Archaebacteria इतनी हार्श हैबिटेट कंडीशन में सर्वाइव कर पा रहे हैं जबकि आर्की, you bacteria नहीं कर पाते, क्या रीजन है? तो उनकी structure of cell wall main reason होता है बेटा। क्या होता है? सेल वॉल का स्ट्रक्चर उनका मेन रीजन होता है, इसकी वजह से Archaebacteria हार्श हैबिटेट में भी सर्वाइव कर जाते हैं। And this feature is responsible for survival in extreme condition. Methogens, methanogens are present in gut of several ruminant animals. मतलब क्या होता है इसका समझेंगे आप कि कुछ मैथेनोजेंस जो होते हैं बेटा, मैथेनोजेंस मतलब कि मैथेन यानी कि सी एच मेथेनोजेंस मतलब कि जो C H four methane gas को प्रोड्यूस करते हैं। ओके बेटा, are present in gut of ruminant animals. What is the meaning of ruminant animal? जो कैटल्स होते हैं, बफेलो होती है, काउ होती है, उनके गट मतलब कि एलिमेंट्री कैनाल के, कैनाल के अंदर ये मिलते हैं बेटा। ऑल राइट, ऑल राइट बेटा, रूमेन वाला जो पार्ट होता है कैटल्स के अंदर एंड बफेलो के अंदर, वहां पर आपको ये बैक्टीरिया मिलते हैं बेटा। क्या मिलते हैं? ये बैक्टीरिया मिलेंगे काउ के अंदर एंड बफेलो के अंदर। And they are responsible for the production of methane gas. Methane gas जिसको अपन बायोगैस भी कहते हैं, जिसका use as a fuel and light and kitchen के अंदर आप करते हैं बायोगैस। क्या बात सही है? जिसके लिए अपन बड़े-बड़े गोबर गैस प्लांट लगाते हैं। यस और नो बेटा, यानी बायोगैस प्लांट लगाते हैं। क्या बात समझ में आ रही है? यस सर, बात समझ में आ रही है। आगे सुनेंगे, आगे सुनोगे बेटा क्या होता है, डंग जो होता है बेटा, काऊ जो डंग होता है यानी गाय का जो गोबर होता है। ओके बेटा, ऑल राइट बेटा, वहां पर आपको ये मिल जाएंगे इजीली। एक्चुअली क्या होता है कि ये क्यों होते हैं सर उनके अंदर सुनना, तो ये क्या होते हैं बेटा, बहुत अच्छा काम करते हैं काऊ के लिए। आपको पता है काऊ क्या खाती है, गाय क्या खाती है, चारा खाती है। भैंसे क्या खाती है, चारा खाती है। चारा मतलब कि प्लांट, प्लांट मतलब कि उसमें ज्यादातर क्या मिलना चाहिए, सेलुलोज मिलना चाहिए। अब एनिमल्स के पास में क्या होता है, सेलुलोज को डाइजेस्ट करने के लिए एंजाइम्स नहीं प्रेजेंट होते हैं। तो ये जो बैक्टीरिया होते हैं उनके पास में सेलुलेज एंजाइम प्रेजेंट होता है, जिससे वो आ, एनिमल्स की, काउ की, बफेलो की हेल्प करते हैं उस सेलुलोज को डाइजेशन करने में या उसके डाइजेशन में हेल्प करते हैं। तो आप समझ में आया आपको Archaebacteria कितने यूजफुल हैं, इनसे आप बायोगैस बना सकते हो। और इवन एक Archaebacteria जो कि हमारा थर्मस एक्वेटिकस होता है बेटा, आपने सुना होगा पीसीआर रिएक्शन के अंदर कि because ये हाई टेम्परेचर कंडीशन पे सर्वाइव कर जाते हैं, इस वजह से हम क्या करते हैं बेटा, टेक पॉलीमरेज एंजाइम यहीं से यूज करते हैं, ताकि जब हम पीसीआर के अंदर 92 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर देते हैं डीनेचुरेशन वाली प्रोसेस के अंदर, तो क्या हो, हमारा एंजाइम डिग्रेड नहीं हो, हमारी पूरी प्रोसेस हो जाए। ओके बेटा, ये Archaebacteria के बारे में था। किसी तरह का कंफ्यूजन रहे कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करना। Thank you so much, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।